सब शिरेटा, प्यारे वद्यारतियों, ट्रांसलेशन टॉपिक दा सब टॉपिक, डिकलेर करन तो पहला, मैं ए जानाना चाँदा हाँ, कि कि तुसी बोड उपर लिखे हुए सिंटेंसिस दी अंग्रेजी बना सकते हो, कि तुसी जान दे हो, कि बोड उपर जड़े सिंटेंस लिखे ने, एक केड़े टेंस देने, पहला बाग है, ओहो हमेशा सच बोलदा है, दूसरा मैं पत्तर लिखता हाँ, तीसरा ओ स्कूल जान दे हाँ, चौथा ओ तेज दोड़ती है, पंजबा तर्थी सूरज द्वाले कुमती है, कि यारेवद्यारतियों, एक संटेंस प्रे प्रेजेंट इंडेफिनेट टेंस देने, आज अपां प्रेजेंट इंडेफिनेट टेंस दे वाकानों पहचानना भी सिखांगे, प्रेजेंट इंडेफिनेट टेंस दे वाकान दे अंग्रेजी बनाना भी सिखांगे, पर इस तो पहला वाली जड़ी वीडियो सी, जिस द आपन ट्रांसलेशन पार्ट वानदेवेच ए सिख्या सी कि जदों किसे व्यक्ति दा कामत दा दसन भोगे हैं किन दा पाव किसे व्यक्ति दा गोण दसन भोगे rivalry ओ व्यक्ति की है ये दसन भोगे तो दो दुल जेड़ा शवद्द हायाओंदा वद्धे वास्थ हम इज्दपर्यों करते हां किसे व्यक्ति दिवेच्छ कोई गोणा शीएस शीव आस्दपर वास्थ बस्धा इस्तमाल करते हां उध्यार्ण देखते हां मैं वद्यारत थी हां तक quality होगी ना, कि मैं वद्यार थी है, तक उत्तरे की आजेगा, I am a student, आपा सिर्फ हाँ शाब्द है शाब्द नहीं देखना, आपा वाक देवेजे देखना है, कि उस व्यक्ति जिस दी गल हो रही है, उस दी quality दा ब्यान हो रही है, उस दी quality दसी जा रही है, तो जो एक quality दसी जा रही है, ओ है कि एक दस्य जा रहे है, तो अपा इस एमाता योग करना है, जिन्हें दूसरा बाग है, ओ खिडारी है, तो quality दसी तो अंसल गिया देखना है, he is a player, तीसरा बाग है, ओ दुकामदार सन, जाता चलिए, ते सन शाब्द है, एस दा की अमसरा आजेगा, दे वर शाब्द कीपल्स, तब प्यारे दे आर्थियो, आपा कल्ला है, नहीं देखना, क्योंकि ए जिडा है, एक कही ठांते आवेगा, प्रैजन इंडेफिनेट टेस्ट दे वेच, एही है वर्ड, हां वर्ड आवेगा, फिर तुछे प्लेखा खा सक देओ, इसकर के ए त्यान रखो, कि जोनों किसे व्यक्ति बारे ए दसने, कि ओ की है, ओ दुकांदा है, ओ किसान है, ओ खिडारी है, ओ वकील है, ओ डॉक्टर है, ऐस तरह नहीं कुछे दसने, तब आपां इसे मारदा प्रियोग करांगे, जोनों आपां एक दसने, कि ओ खेड़दा है, तो है तो मगर आगे, जोनों आपां एक दसने, कि ओ कोई किरेया करदा है, तो उनों आपां वर्वधी फारंदा इस्तिमाल करदी हां, प्रेजेंट इंडेफिनेट टेंस, दे वाकां दी, पहचान अपां कही तरिके नाल कर सकते हां, पहिला तरिका है, वाक दे आंत ते, दा हां, दे हां, दा है, दी है, आद आउंदा है, दूसरी पहचान की हो सकती है, वर्तमान वेच, कीते जन्दे कामदा वर्णन होंदा है, तीसरी पहचान, व्यक्तिदी आदत कर्शी गई होगे, चोथी पहचान, रुजाना कर्ण वाले कामदा वर्णन होगे, पंजमी पहचान, यूनिवर्सल ट्रोथ दा वर्णन होगे, को मैं पत्तर लिखता हां तो तुस्य वागते आंते देखें दाहां तब पक्की निशाने लोगी ना कि दाहां आ गया तो इन्दा मदलुक गिड़ाएंगा प्रेजेंट इंडेफिनेट टेंस है दूसरा वागते को ओ हमेशा सच बोलता है दाहा है दाहा है यह तो पता लाग सब्सक्राइब करने लागते हैं तीसरा संटेंस है उताराण है तीसरी वद्यारती हर रोज मदार्ण वेजिखेरते हैं। इन्दा मतलुक यहां कि रुजानां करनवाले कामदा बर्मन है तर उस्तों भी ऑनों पता लगता है कि ऐप प्रेज़डिज़ इंडेफिनियृट्ट सहय कोर्पी देख सक यह घरतियो अग्यादि देखो तरती सूरज द्वाले कुम्क्ति है ये युनिवर्शल ट्रोथ हैं एक सर्व व्यापक सिचाई है जड़ी पार्थमेच भी साथ है मिक्लेट भी साथ है तो अधही सचायी जड़ी दुनिया सचाय है उससे और पान युनिवर्सल ट्रोथ जा स्रव वियावपक सचायी कहें थे हूं तो पक्याव और प्रेजन्ट इंडेविनेटिक टेंसिती वर्तों करते हूं प्यारेव द्यार्थियो अप्पां वाक्वाग्वाग्वाग्वाग्वाग्वाग्वाग्वाग्वाग्वाग्वाग्वाग्वाग्वाग्वाग्वाग्वाग्वाग्वाग्वाग्वाग्वाग्वाग्वाग्वाग्वाग्वाग्वाग्वाग्वाग्वाग्व याद रख्यों है कि पहले इस है वर्वती पहली फार्म में पहले केस है वर्वती पहली फार्म दूधा केस की है कि अला एस जान एस प्यारे देर्थियों तीजरी केस है वो है का दू ड़स वला तीजरी केस की है दू लगेगा जहां ड़स लगेगा प्यारे देर्थियों कदों इकल्ली पहली फारंदा इस्तमाड करना है कदों पहली फारंदे ना लग एस जहां इस दा इस्तमाड करना है प्यारे वद्यार्थियों वद्यार्थियों अक्सर ही प्लिखा लगदा है कि कदों पहली फारम नाल ऐस जां ये सदा इस्तमाल करना है तिक कदों पहली फारम नाल ऐस जां ये सदा इस्तमाल नहीं करना प्यारतियों आओ आपा एप लिखा दूर कर लेंदे हम तब याद रखे हो पहला केस है आए वी दे जान प्लूरल सब्जेक्ट है जानि के बहुगा चलवाला सब्जेक्ट तब प्लूरल सब्जेक्ट होए तब आपा एदेनार वर्पदी सिर्फ पहली फार्म लगाँ नहीं है एस जान इस नहीं लगाँ दूजा केस जड़ा वर्पदी पहली फार्म दे जान एस लगाँ वाला है उस्टरेच की है कि ही होए शी होए एट होए जान की होए शींगलर सब्जेक्ट उन्वा पक्की करना है वर्पदी पहली फार्म दे नार एस जान इस लगाँ नहीं है गल करने टीजे की एस दी दूजा को दो लगता है दूजा कर दो दाज तब प्यारव जार्थियों दूजा दा इस्तमाल दो स्थितियं वेच होए एक तम प्रशन वाड़े वाका लेच ते दूसरा ना वाचक कि प्रशन वाले बात करते हैं इना वाकां देवेच अपां दूते डास दा प्रियोग करांगे पहला संटेंस है मैं पत्तर लिखता हां मैं वास्ते वर्ड है आए आए ना देखो की लगेगा सिर्फ पईफार लिखना राइट आए राइट अलेट बस बनगा नेक्स्ट संटेंस देखो ओक रिक्ट खेड़ता है ओ एक जाना जड़ फी फी लगा लेग फी शीएट इना मे क्रिक्ट खेड़ना की हुड़ है प्लेट फी प्लेज क्रिक्ट क्यों आगया क्योंकि ही शीएट नाल जड़ों पहली फार्मद इस्तमाल करांगे ताम एस जान इस लगावाँ है तीसरा बाद है ओ ओखी खेड़ दी है और वह वास्ते लड़की है इसके शीएट अगया तो खेड़ना वही प्लेज अगर शीएट प्लेज होकी अगर नेक्स्ट असंडेंस देखो ओ कहाणी सुन दें हम ज्यादा जने है ओ ज्यादा जने होना अपने लाजिए का वर्ण देख अगर फारम देनाल एस नहीं लगाँ ना देखो चेक करो पहना मदलों की आगया दे दे नाल पाजड़ी भी भारंदा इस्तमाल करांगे आपका एस नहीं लगाँ आगे दे शुरण दे लिसन दे लिसन और स्टोरे ऑची असी पत्तर नहीं लगते हां तब प्यार जश्य नहीं बाला गाँ एस गले असी जाता इस्तमाल करांगे ब्रॉड करता है तो अपना डूजयत वह स्वांट करता है इस आपना दूगा करना है चाहे ऑप्रशन होए थे चाहे वह नाव एकवाई ते जेतर करता जड़ाएगा सिम्लर होगे सिम्लर सजेक्ट यानि कि एकवच्टन वाला करता होगे उधो अपां डास गाय समाल करना है नाम वाजक वास्ते डास नोट ते प्रशन वास्ते डास तो आप यार जार कि वह पंजमा लेड़े साने को वाची आशी पत्तर नहीं लि वी जादा जड़ी है प्लूरल सजेक्टों कहते हैं डू द प्रयों कराएगे नाम वाजक है डू नोट वी डू नोट आगे देखो कि यह लिखना पत्तर पत्तर लिखन दिखाता है वी डू नोट राइट अब अधे ठीके जी लाएगita कफार क्रिकेट नहीं खेड़दा है ऑफ पहलो एके लिखार है ही जो दो armed सजेक्ट होबें एक वच्यामाला करता होबें ता अब आप डाज़ग लिग करना है जे नाम वात कहता है डाज़ नोर होडा है के लू त guard क्लिक है बड़ा सुप्पा जैसी नेक्स्ट संटेस्स देखो सेमंत की ओ हाकिंग खेड़ती है प्रशन वाला आगया पर करता एक बचन है एक बचन वाला पर की लोगन है डाज तो साथे को आज़ेगा डाज लगकी है इसकर की किया देगा डाज शी प्लेग होकी की ओ कहानी सुनते हम ओ जादा जने दे और ज्यादा जने और अपा डूद अप्रियों करना है जदो अपा प्रशन पनूना होता है ता अपा डाज नूँ जा डूड़नू वाक देखो देखो शुरू तो लगाने हां तो इसे बहुत नहीं है प्लूरल सब्जेक्ट है ता अपा डू लावागे ता डू अगया देगा डू जादा जने दू दे लिसन अब स्टोई का प्यारे किते हैं तो आपा दोहराई का अलेंदे हां मैं पत्तर लिखता हां आए राइट लेटर की ओ कहानी सुन दे हां दे लिसन अब स्टोई असी पत्तर नहीं लिखते हां वी डू नट राइट अप लेटर ओ क्रिकट नहीं खेड़ता है की दाज नॉट प्ले क्रिकट की ओ हाकी खेड़ती है डाज शी प्ले होकी की ओ कहानी सुन दे हां डू दे लिसन अब स्टोरी क्यार द्यार्थियों छे उदारना तो बाद आपन इंपोर्डेंट संटेंस दा अध्यान करांगे पहली उदारना है ओ हमेशा सर्च बोलता है मैं स्कूल जानदा हां आए गो टू स्कूल ओहु बहुत तेज दोड़ दी है शी रंस वेरी फास्ट सूरज उर्व विचो निकलता है दा सामन राइज इन दा इस्ट प्रित्वी सूरज द्वाले कुमधी है दा आर्थ मूज राउंड दा सन जान दा आर्थ रिवोल्स अराउंड दा सन नेक्स्ट है साच्च कोडा हुंदा है टृत टेस्ट बिटर प्यारे विद्यार्थियो ट्रांसलेशन नाल सबंदत इस तों पहला वाली वीडियो दे वेचापां ट्रांसलेशन दे संटेंस एक तों पच्ची तक स्टड़ी कर चुके हां जेकर तुसी ओ वीडियो नहीं देखी तक किरपा करके ओ वीडियो जरूर देख लेओ होन अपां शपी में इंपोर्टेंड संटेंस तों स्टड़ी शुरू कर दे हां शपीमा वाग है वद्यार्थी हर रोज मैदान वेचे खेड़ दे हां दा स्टूडेंट्स प्ले इन दा ग्राउंड एवरी डे नोट करनवाली गल्पी है कि वद्यार्थी ज़्यादा जने हर जदों ज़्यादा जने होनगे कैन दा पावो करता बहुँ बचन वेचे होवेगा तब फारंगे नाल एस जा इस नहीं लगो ना नेक्स्ट सिंटेंस देखो मैं अपने माता पिता दा दिलों सतकार करता हैं आए आए दे नाल अपां सिर्फ इकली फारंगे इस नहीं लगो ना आए रिस्पेक्ट माइ पेरेंट्स फ्रॉम दा कोर ऑफ माइब हाट नेक्स्ट साथ जो डियरी काल जो जलंदर विखें पड़ता है साथ जो तो एक व्यक्ति हैं सिंग्लर सब्जेक्ट है एक वचन करता है जो तो एक वचन करता होएगा ही शी एक राम उद्व अपा फारंगे नालग एस जहां इस लगोना है साथ जो डियरी कालेज जलंदर विखें पड़ता है साथ जो डियरी कालेज जलंदर नेक्स्ट सेंटेंस देखो प्रिंसीपर साथ अथी छुटी दे समय स्कूल दा चक्कर लगां दे हां तो प्यारव प्रिंसीपर जी नूँ सिदकार सैथ प्रिंसीपर साथ केहा ताही वाग दे आंग दे हान आया है असल दे वेच्चर प्रिंसीपर जी एक हान इसकर के करता जड़ा है को हो एक वच्ण है दा प्रिंसीपर टेक्स अ राउंड ओफ दा स्कूल द्यूरिंग रिसेस नेक्स्ट सेंडेंस है असी सडक दे निजमांगी पालना कर दे हां असी ज़्यादा जने है फारंदे राल एस जाए येस नहीं लगेगा सीता अपने प्राणाल बजार नहीं जन्दी है तब प्यारे वद्यारतियों क्योंके नावाचिक है जो दो नावाचिक वाकासी बनाओं दे हां जानता है डू नोट लगावांगे जान डाजन नोट लगावांगे होनस सीता क्योंके एक जनी है अनना मतलो एक वचन करता है सिंगलोर सबजेक्ट है तो यह जो सिंगलोर सबजेक्ट होए उदो आपा डाजनोट अपरयोग करना मागे अंसर किया जबेगा सीता डाजनोट गो टू दा मार्के विदा ब्रदर नेक्स्ट संटेंस है तुसी मेंनों पसांद नहीं कर देगो यू डॉन्ट लाइक मी प्यारट यू एथियाप्पा डॉन्ट दा प्रयोग किता है डू नोट दा प्रयोग किता है डाजनोट दा प्रयोग किता उस दा कारना ए है कि जड़े यू वर्ड है एक प्लूरल वर्ड है जो दो सब्जेक्ट प्लूरल होवेगा कैन दा पाव करता बहुँ बचन लेचे होवेगा ता अपन दू नोट दा प्रयोग करना है जे कर करता एक वचन वाला होवेगा सिंगुलर सब्जेक्ट वाला होवेगा ता अपां 10 नोट दा प्रयोग करना है नेक्स्ट देखो आजकर वद्यार्थी पड़ाई तो जी नहीं चरूंदे हम 10 स्टूडेंट्स होण वद्यार्थी ज़्याद है करता बहुत वचन वाला है प्लूरल सब्जेक्ट है ता अपां दो नोट दा प्रयोग करना है दास पूडेंट्स डो नोट शाग्त स्टडीज दीज देज नेक्स्ट देखो ओ मेरे वालू बिल्कुल अत्याम नहीं देदी है ओ हो एक जनी है यानि के करता एक वचन है सिंगलोर सब्जेक्ट है सिंगलोर सब्जेक्ट दे नादल नावाचक वाक देवे चापां दास नोट दा प्रयोग करांगे शी डास नोट पे एनी अटेंशन तो मी नेक्स्ट है ओ हो आटा गुणना नहीं जानता है एक जने दास नोट प्रयोग करांगे यी डास नोट नोट नीड फ्लाव नेक्स्ट है की तुछे किराय दे मकान दे चरहने हो चापा जाने है दास दी खांते दूद प्रयोग करांगे डू यू लेव इन अ रेंटन हाउस नेक्स्ट संटेंस है की अध्यापक वद्यार्थियानों सजा बिल्दा है अध्यापक एक्त है एक वचनाडा करता है ता दास दा प्रयोग करांगे डास दा टीचर उन्रीच दा स्टूडेंस नेक्स्ट है की ओ स्वाटर नहीं पुणती है डास न्ट शी निट और स्वेटल प्रशन वाले वाट देख लो की असे शामनू खेटर जांदे हां जो तो हम आपसी देख्या गे शब्द असी है इन्द मदलुकी हैगा की करता बो वचन वीच है सब्जेक्ट प्लूरल है जो दो सब्जेक्ट प्लूरल होएगा तो अपाँ दू द प्रयोग करना है दू वी गोटो प्ले इन द इमें ते वाट दे आन्त ते अपाँ प्रशन चेन जरूर लगोना है नेक्स्ट है की दादा जी रोज बंदर जांदे हां और दादा जी एक है करता येड़ है का हो एक बचन वाला है तो अपाँ डाज द प्रयोग करां डाज ग्रेंड़ फादर गो टो दा टेंपल एवरी डिग रोकेस्टर करो जारती हो जेकर तो हनो ए वीडियो वदिया लगी है तो हनो कोई जानकर ही होई है तो किरपा करके मेरे चैनल नो सब्सक्राइब जरूर कर लो ते नले एस वीडियो नो होल जरूर्त मंदर देर जेंटाकर जरूर पहुंचा दू तो हाटा वीडियो नो देखन दे बहुत बहुत तानवाद दोस्तो फिजिकल एजुकेशन तो इलावा तुसी इस चैनल ते इंग्लिश, हिस्ट्री, एन्वर्नमेंट, समाई सेवा, क्रोना केर आद अनेका टोपिक्स ते वीडियो वेख सकते हो चैनल नो सब्सक्राइब करन ते तानवाद यूट्यूब दी सर्च बार दे वेच आपां दिनेश एजुकेशन एंड स्पोर्ट्स लिखना है साड़े को लों एक नमा पेज आजेगा उन्दे उपर ले पसे लिखा वेख दिनेश एजुकेशन एंड स्पोर्ट्स ते हेठां ओप्शन देती है सब्सक्राइब दी तुसी डारेक्ट एक्थों भी सब्सक्राइब कर सकते हो जेकर कोई वीडियो देख रहे हो जमेंके अपाँ चैनल खोल ले ते अपाँ कोई वीडियो देख रहे है हां तर जदो वीडियो चलेगी साड़े को लो कुछ आप्शन्स आण गिया तर साड़े को आप्शन्स आगिया एते जिते फोटो लगिया है था दिनेश एजुकेशन एंड स्पोर्ट से लिखा हुए है एदे नाला सब्सक्राइब दा बटन है तुसी सब्सक्राइब दा तो आल दी आप्शन्स जड़ी है वो तुसी जुरूर प्रेस कर देनी है तांके तो हनो हर नमी वीडियो दा सुनेहा लग जागरी सब्सक्राइब करन ले ते वीडियो ज़े शेर करन ले तो अड़ बहुत बहुत तानवाद